हेलो एवरीवन, मैं Gouri chauhan. मैं आज आप सबको Safed loki बनाना बताऊंगी कि किस तरह से हम Safed loki बनाते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो Safed loki है, आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी लग रही है। तो आज हम आपको Safed loki बनाना बताएंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है। अगर पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक शेयर करें और हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं कैसी लगी हमारी वीडियो। तो यहाँ पे मैंने loki को छील लिया है और छीलने के बाद मैंने इसे काट कर उबालने रख दिया था। ये उबल उबल चुकी है। तो इसके बाद मैं इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। आप चाहें तो इसमें ठंडा पानी डालकर इसे जल्दी से ठंडा कर सकते हैं और इसे करीबन चार से पाँच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद फिर हम इसे निचोड़ लेंगे। तो मैंने इस, इसे यहाँ पे निचोड़ लिया है। इसे अच्छे से हल्के हल्के हाथों से दबा कर निचोड़ लेंगे। अब इसके बाद हम अपना मसाला बताएंगे। मसाले के लिए तो हम सबसे पहले एक मीडियम साइज़ की प्याज लेंगे। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट लिया हुआ है। अब मैं कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए डाल रही हूँ। इसे हम गर्म होने देंगे अच्छे से। तो मैंने यहाँ पे मसाले लूँगी। इसमें मसाले में एक जगह मिक्स कर ले रही हूँ सारे। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले हल्दी मिर्ची पाउडर ले रही हूँ सारी। मिर्ची पाउडर आपको अपने टेस्ट के हिसाब से लेनी है। इसमें हम हल्दी नहीं डालेंगे क्योंकि हम Safed loki बना रहे हैं, तो इसमें हम हल्दी नहीं डालेंगे। उसके बाद मैं इसमें धनिया पाउडर ले रही हूँ। धनिया पाउडर में एक से डेढ़ चम्मच करीबन ले रही हूँ। अब इसके बाद मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं इसमें। अब इसके बाद मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा बाद में डालूंगी। अब इसके बाद हमारी कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है। उसके बाद मैं इसमें ज़ीरा डाल दिया है। जीरे को अच्छे से भुनने देंगे और इसके बाद हम इसमें जो प्याज का पेस्ट था उसे हम डाल देंगे। हमारे यहाँ पे प्याज भुन रही है, इसे हम अच्छे से भुनने देंगे। इसके बाद जो हमने loki निचोड़ कर रखी थी उसे हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने loki ली है, इसे मैं इसमें डाल दूँगी। अब इसे अच्छे से हम चलाएंगे, अच्छे से मिक्स करें।
अब इसके बाद हम इसमें अपने जो हमने मसाले रखे थे, उन मसालों को इसमें डाल देंगे। तो यहाँ मैंने मसाले डाल दिए हैं। अब इसके बाद हम इसे अच्छे से चलाएँगे ताकि हमारे जो सारे मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो सकें। तो हमें अच्छे से चलाते रहना है। इसके बाद हम इसे कुछ टाइम के लिए छोड़ देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे। आपको बहुत स्लो स्लो गैस पर से पकाना है। तो इसे हम ऐसे दबाते दबाते हुए पकाएँगे जिससे कि ये इसका जो पानी, हल्का फुल्का पानी बचा होगा, वो भी अच्छे से जल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक मिनट के लिए छोड़ दिया। अब मैंने यहाँ पे एक से दो मिनट बाद इसे फिर से खोल के देखा है। तो इसे हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे, क्योंकि हमारी लौकी लग जाएगी नीचे। तो इसलिए हम इसे चलाते हुए अच्छे से पकाएँगे, दबाते हुए। तो यहाँ पे हमारी लौकी बन रही है। अब हमारी लौकी को ज़्यादा टाइम नहीं है, थोड़ा बहुत टाइम है, हमारी लौकी बन जाएगी कुछ टाइम में ही। और उसके बाद मैं इसमें आमचूर पाउडर डाल रही हूँ। और इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और ऐड किया है। इससे हमारा टेस्ट और भी अच्छा आएगा। अगर आप इसमें नींबू निचोड़ना चाहें तो हल्का आधा नींबू निचोड़ सकते हैं। इसे अच्छे से फिर से हम दबाते हुए एक से दो मिनट फिर पकाएँगे। अच्छे से दबाते हुए पकाएँ। अभी हमारी लौकी, Safed loki बनकर तैयार है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएँ और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही सिंपल है। अगर आप नई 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 कुकिंग सीख रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही इजी है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसे सीखने में। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक करें, शेयर करें हमारी वीडियो को और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.